Like, subscribe and press bell icon. इससे पहले कुछ टर्म्स कर चुके हैं, आज हम नेक्स्ट टर्म्स करेंगे।
ग्यारह कर्म का सिद्धांत। कर्म का सिद्धांत अत्यंत कठोर है। जहां अच्छे कर्म व्यक्ति के जीवन को प्रगति की दिशा में ले जाते हैं, वहीं बुरे कर्मों से पतन की ओर ले जाते हैं। वेद, उपनिषद, गीता आदि धर्मग्रंथों के अनुसार मनुष्य को किए हुए शुभ या अशुभ कर्मों का फल अवश्य भोगना पड़ता है। गोस्वामी तुलसीदास ने भी रामचरितमानस के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि जो जैसा कर्म करता है, उसे वैसा ही फल भुगतना पड़ता है। इसलिए यह आवश्यक है कि हम अपने कर्मों का लेखा जोखा करें। हमारा अगला जन्म किस प्राणी के रूप में होगा, यह सब कुछ हमारे कर्मों पर ही निर्भर करता है। अनेक जन्मों में किए हुए कर्म हमारे अंतःकरण में संग्रहित रहते हैं। वे संचित कर्म हैं और उनसे ही प्रारब्ध बनता है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कर्म को प्रधानता देते हुए यहाँ तक स्पष्ट किया है कि व्यक्ति की यात्रा जहाँ से छूटती है, अगले जन्म में वह वहीं से प्रारंभ होती है। जो प्रकृति के नियमों का पालन करता है वह परमात्मा के करीब है, लेकिन ध्यान रहे, यदि परमात्मा भी मनुष्य के रूप में अवतरित होता है तो वह उन सारे नियमों का पालन करता है जो सामान्य मनुष्यों के लिए हैं। यह माने कि मेरे पास जो कुछ है उस परमात्मा का दिया हुआ है। कर्म को पूजा मानते हुए व्यक्ति जब राग द्वेष को मिटा देता है तब उसके स्वभाव की शुद्धि होती है। उसका हर कर्म समाज के हित के लिए होता है। साधारण तौर पर हम कह सकते हैं कि कर्म किए बगैर व्यक्ति किसी भी क्षण नहीं रह सकता है। कर्म हमारे अधीन है, उसका फल नहीं। भाव हमें बिना फल की इच्छा के कर्म करते रहना चाहिए और फल का त्याग करना चाहिए। फल तो हमें परमात्मा किसी न किसी रूप में दे ही देता है। महापुरुष और ज्ञानी जन हमेशा से कहते रहे हैं कि अच्छे कर्मों को करने और बुरे कर्मों का परित्याग करने में ही हमारी भलाई है।
इलेवेंथ दंड नीति अर्थशास्त्र सप्तांग चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का सम्राट बनाने में कौटिल्य का सर्वप्रथम हाथ रहा है। वह इतिहास में विष्णुगुप्त तथा चाणक्य इन दो नाम से भी जाना जाता है। वह वेदों तथा शास्त्रों का ज्ञाता था और तक्षशिला के शिक्षण केंद्र का प्रमुख आचार्य था। वह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में प्रधानमंत्री तथा प्रधान पुरोहित के पद पर आसीन रहा। उसने मौर्य राज्य के शासन को चलाने के लिए दंड नीति, जिसे अर्थशास्त्र भी कहा जाता है, की रचना की।
जो कि संस्कृत में रचित है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अधिकरण तथा एक सौ अस्सी प्रकरण हैं। इस ग्रंथ में श्लोकों की संख्या छह हजार बताई गई है। इन अधिकरणों का वर्णन इस प्रकार है। प्रथम अधिकरण में राजस्व संबंधी विविध विषयों का वर्णन है। द्वितीय अधिकरण में नागरिक प्रशासन की विशद विवेचना की गई है। तृतीय तथा चतुर्थ अधिकरण में दीवानी, फौजदारी तथा व्यक्तिगत कानूनों का उल्लेख मिलता है।
पंचम अधिकरण के अंतर्गत सम्राट की सभासदों एवं अनुचरों के कर्तव्य एवं दायित्व का उल्लेख है।
छठे अधिकरण में राज्य के सप्तांग स्वामी, अमात्य, राष्ट्र, दुर्ग, बल, कोष तथा मित्र के स्वरूप तथा कार्यों का वर्णन किया गया। अंतिम नौ अधिकरण राजा की विदेश नीति, सैनिक अभियान, युद्ध में विजय के उपाय, शत्रु देश लोकप्रियता प्राप्त करने के उपाय, युद्ध तथा संधि के अवसर आदि विविध विषयों का विस्तार पूर्वक वर्णन प्रस्तुत करते हैं। इस प्रकार अर्थशास्त्र शासन की व्यवहारिक समस्याओं और राजनीतिशास्त्र के क्षेत्र में एक नए सिद्धांत का प्रतिपादन था।
तेरह धर्म विजय। कलिंग युद्ध में हुए नरसंहार की वजह से अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया। उसका हृदय मानवता के प्रति दया एवं करुणा से भर गया। उसने युद्ध क्रियाएं सदा सदा के लिए बंद कर देने की प्रतिज्ञा की और वह बौद्ध बन गया। उसने अपने साम्राज्य के सभी उपलब्ध साधनों को जनता के भौतिक और नैतिक कल्याण में नियोजित कर दिया। अशोक अपने तेरहवें शिलालेख में धर्म विजय की चर्चा करते हुए कहता है कि देवताओं का प्रिय अशोक धर्म विजय को सबसे मुख्य विजय समझता है। यह विजय उसे अपने राज्य में तथा सीमांत प्रदेशों में 600 योजन तक, जिसमें अंतियोक नामक यवन राजा तथा अन्य चार राजा तूर में अंतिकिन, मग और अलीक सुंदर है, तथा दक्षिण की ओर चोल, पांड्य, तमरपर्णी तक प्राप्त हुई है। उसी तरह यहाँ राजा के राज्य में यवनों और कंबोजों में, नभपंक्तियों और नाभक में, वंशानुगत भोजों, आंध्रक और पुलिंदों में सब जगह लोग देवताओं के प्रिय अशोक का धर्मानुशासन मानते हैं। जहाँ देवताओं के प्रिय अशोक के दूत नहीं भी जाते वहाँ भी लोग धर्मोपदेशों और धर्म विधान को सुनकर धर्म आचरण करते हैं और करते रहेंगे। देवताओं का प्रिय पारलौकिक कल्याण को ही बड़ा समझता है।
यह धर्मलेख अशोक ने इसलिए लिखवाया ताकि उसके पुत्र, पौत्र और प्रपौत्र नए देश विजय करने की इच्छा त्याग दे और जो विजय सिर्फ तीर से प्राप्त हो सकती है उसमें भी वे सहिष्णुता तथा मृत्युदंड का ध्यान रखें और धम्म विजय को वास्तविक विजय समझे।
यह इहलोक तथा परलोक दोनों के लिए अच्छा है। धर्म प्रेम सभी राज्यों का प्रेम बने। अशोक अपने तेरहवें शिलालेख में यह दावा करता है कि उसने अपने तथा पड़ोसी राज्य में धर्म विजय प्राप्त किया, भाव धर्म के प्रचार में सफलता प्राप्त की। अंततः स्पष्ट है कि अशोक की धम्म विजय में युद्ध अथवा हिंसा के लिए कोई स्थान नहीं था। अशोक भारतीय इतिहास में पहला शासक था जिसने राजनीतिक जीवन में हिंसा के त्याग का सिद्धांत सामने रखा।
थर्टीन स्तूप चैत्य विहार महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण के बाद उनकी अस्थियों को एट भागों में बांटा गया, उन पर समाधियों का निर्माण किया गया। इन्हीं को स्तूप कहा गया। यह बौद्धों के पूजा स्थल होते थे। स्तूप निर्माण की प्रथा बुद्ध काल के पूर्व की गई। स्तूप संस्कृत के स्तूप धातु से बना है, जिसका अर्थ है एकत्र करना अथवा ढेर लगाना। इसके लिए प्राकृतिक शब्द थूप मिलता है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है ढेर या थूहा। चूंकि यह चिता के स्थान पर बनाया जाता था, अतः इसका एक नाम चैत्य भी हो गया।
चैत्य शब्द ची धातु से निकला है, जिसका अर्थ है चयन करना। इसमें पत्थर या ईंट चुनकर भवन तैयार किए जाते थे। इस शब्द का संबंध चित्त तथा चिता से भी है। स्तूप तथा चैत्य में मुख्य भेद यह दिखाई देता है कि चैत्य पर्वत गुफाओं में खोदा जाता था।
इसमें स्तूप का आकार वर्तमान रहता था तथा उसमें अवशेष नहीं रखे जाते थे। इसके विपरीत स्तूप के भीतरी भाग में पात्र में अवशेष रखकर भवन बनाया जाता था। स्तूप समतल भूमि में ईंट पत्थर की सहायता से बनाए जाते थे।
स्तूप का उल्लेख सर्वप्रथम ऋग्वेद में प्राप्त होता है, जहां अग्नि की उठती ज्वाला को स्तूप कहा गया है। रामायण से पता चलता है कि महापुरुषों तथा सम्राटों की स्मृति में चैत्य स्तूप निर्मित किए जाते थे।
इस प्रकार बुद्ध के पहले ही स्तूप का संबंध महापुरुष के साथ जुड़ गया था। बुद्ध ने स्वयं महापुरुषों की शरीर धातु पर समाधि बनाने को कहा था। उन्हें चक्रवर्ती राजाओं की समाधि का ज्ञान था। इसी कारण उन्होंने अपने प्रिय शिष्य आनंद को चौराहे पर स्तूप निर्मित करने का आदेश दिया था। ऐसा लगता है कि अपने मौलिक रूप में स्तूप का संबंध मृतक संस्कार से था।
शवदाह के बाद बची हुई अस्थियों को किसी पात्र में रखकर मिट्टी से ढक देने की प्रथा से स्तूप का जन्म हुआ। कालांतर में बौद्धों ने इसे अपनी संघ पद्धति में अपना लिया। इन स्तूपों में बुद्ध अथवा उनके प्रमुख शिष्यों की धातु रखी जाती थी, अतः वे बौद्धों की श्रद्धा और उपासना के प्रमुख केंद्र बन गए। स्तूप चार प्रकार के बताए गए हैं। एक,
शारीरिक इनमें बुद्ध तथा उनके प्रमुख शिष्यों की अस्थियां तथा उनके शरीर के विविध अंग, दंत, नख, केश आदि रखे जाते थे। टू। पारिभौगिक इनमें बुद्ध द्वारा उपयोग में लाई गई वस्तुएं, भिक्षा पात्र, चरण पादुका, आसन आदि रखी जाती थीं। थ्री। उद्देशिक इनमें वे स्तूप आते थे जिन्हें महात्मा बुद्ध के जीवन की घटनाओं से संबंधित अथवा उनकी यात्रा से पवित्र हुए स्थानों पर स्मृति रूप में निर्मित किया जाता था। ऐसे स्थान बोधगया, लुम्बिनी, सारनाथ, कुशीनगर आदि है। फोर। संकल्पित ये छोटे आकार के होते थे और इन्हें बौद्ध तीर्थ स्थलों पर श्रद्धालुओं द्वारा स्थापित किया जाता था। बौद्ध धर्म में इसे पुण्य का काम बताया गया। मौर्य काल के पूर्व बुद्ध की शरीर धातु पर निर्मित कराए गए आठ स्तूपों में से केवल पिपरवा स्तूप के अवशेष ही प्राप्त होते हैं। स्तूप निर्माण का वास्तविक कार्य अशोक के समय में प्रारंभ हुआ तथा स्तूपों का विस्तार संपूर्ण देश में किया गया। बौद्ध परंपरा अशोक को चौरासी हजार स्तूपों के निर्माण का श्रेय प्रदान करती है। इसके अतिरिक्त सारनाथ तथा तक्षशिला स्थित धर्मराजिका स्तूप का निर्माण भी मूलतः अशोक के समय में ही करवाया गया था, जिन्हें परवर्ती शासकों ने परिवर्धित करवाया। मौर्यकालीन स्तूप ईंटों के बने थे। सारनाथ स्थित धर्मराजिका स्तूप के चारों ओर छोटे छोटे पूजार्थिक स्तूप बनवाए गए थे, जिनके ध्वंसावशेष मिलते हैं। उसी के पास अशोक का स्तंभ लेख है।
दोनों स्तूपों के ध्वंसावशेष यह सूचित करते हैं कि इनका आकार काफी विशाल रहा होगा।
बौद्ध भिक्षु धर्म प्रचार करने के लिए बाहर जाते थे तो काफी लंबी यात्रा के बाद बहुत थक जाते थे तो वह विश्राम करने के लिए विहारों में ठहरते थे। यह उनके विश्राम गृह होते थे। विहार गुफाओं को काटकर बनाए जाते थे।
15 नागर द्रविड़ वैसा मंदिर निर्माण का कार्य मौर्य काल से शुरू हो गया था। गुप्त काल तक आते आते मंदिर निर्माण की प्रक्रिया में कमी आने लगी और गुप्तों के बाद तो मंदिरों के निर्माण प्रक्रिया बिल्कुल ही बदल गई। मंदिर निर्माण की तीन शैलियां प्रचलित थी जो इस प्रकार है। वन नागर शैली। यह मंदिर उत्तर भारत में पाए जाते हैं। नागर शैली का प्रसार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वतमाला तक देखा जा सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नागर शैली के मंदिरों की पहचान आधार से लेकर सर्वोच्च अंश तक इसका चतुष्कोण होना है। विकसित नागर मंदिर में गर्भगृह, उसके समक्ष क्रमशः अंतराल, मंडप तथा अर्धमंडप प्राप्त होते हैं।
एक ही अक्ष पर एक दूसरे से संलग्न इन भागों का निर्माण किया जाता है। इसमें आमतौर पर बड़े बड़े प्रवेश द्वार नहीं होते और न ही इसके बाहर जलाशय होते हैं। नागर शब्द नगर से बना है।
सर्वप्रथम नगर में निर्माण होने के कारण इन्हें नागर की संज्ञा प्रदान की गई। मध्य प्रदेश में कंदरिया महादेव मंदिर इसका महत्वपूर्ण उदाहरण है। अन्य उदाहरण जैसे मोढेरा सूर्य मंदिर गुजरात, खजुराहो का लक्ष्मण मंदिर मध्य प्रदेश, कोणार्क में सूर्य मंदिर उड़ीसा, पुरी का जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा।
दो द्रविड़ शैली। यह मंदिर भारत के दक्षिण में कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक पाए जाते हैं। द्रविड़ शैली के मंदिर बहुमंजिला होते हैं और इनके चारों ओर बड़ी बड़ी दीवारें होती हैं। मुख्य मंदिर ज्यामितीय आकार की पिरामिड जैसी मीनार के रूप में होता है, उसे विमान कहा जाता है और इसके साथ इसके बगल में छोटे छोटे सहायक मंदिर भी होते हैं। मंदिर में प्रवेश के लिए विशाल द्वार होता है जिसे गोपुरम कहा जाता है। इन मंदिरों के बाहर जलाशय भी बने होते हैं। पल्लवों ने द्रविड़ शैली को जन्म दिया। चोल काल में इसने ऊंचाई हासिल की तथा विजयनगर काल के बाद से यह ह्रासमान हुई।
चोल काल में द्रविड़ शैली की वास्तुकला में मूर्तिकला और चित्रकला का संगम देखने को मिलता है। तमिलनाडु के तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर चोल शासक राजराज द्वारा निर्मित 1000 वर्षों से द्रविड़ शैली का जीता जागता उदाहरण है। अन्य उदाहरण महाबलीपुरम में शोर मंदिर तमिलनाडु, एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर महाराष्ट्र, बेसर शैली मध्य भारत में नागर और द्रविड़ शैलियों के मिले जुले रूप को बेसर शैली कहते हैं। इस शैली के मंदिर विंध्याचल पर्वत से लेकर कृष्णा नदी तक पाए जाते हैं। बेसर शैली को चालुक्य शैली भी कहते हैं। बेसर शैली के मंदिरों का आकार आधार से शिखर तक गोलाकार, वृत्ताकार या अर्ध गोलाकार होता है। बेसर शैली का उदाहरण है कर्नाटक का होयसलेश्वर मंदिर। इसमें भगवान शिव नटराज के रूप में विराजमान है। इन मंदिरों की विशिष्ट स्थापत्य शैली का विकास भौगोलिक, जातीय और ऐतिहासिक विविधता का परिणाम है। Thank you for watching. Please like and subscribe.